नमस्कार, Tasty Food with Riya में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे homemade पिज़्ज़ा। ये बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है और ये घर पर बना हुआ पिज़्ज़ा हेल्दी भी होता है। तो देखिए कितना चीज़ी और फ्लफी पिज़्ज़ा बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मैंने घर पर बना फ्रेश एकदम ताज़ा एक कटोरी दही लिया है। दही को हम एक बड़े बर्तन में डाल लेंगे। हमें चार से पाँच पिज़्ज़ा तैयार करने हैं, तो उसी अकॉर्डिंग हम इसमें सामग्री डालेंगे। तो ये डेढ़ छोटी चम्मच मैंने इसमें चीनी डाली है और डेढ़ छोटी चम्मच ही मैं इसमें नमक डालूंगी। आप अगर कम पिज़्ज़ा तैयार कर रहे हैं तो सामान उसी के अकॉर्डिंग आधा करते जाएंगे। तो डेढ़ चम्मच मैंने इसमें नमक डाल दिया है और ये मैंने Baking powder लिया है और Baking soda लिया है। तो आधा छोटी चम्मच मैं इसमें Baking soda डाल रही हूँ। तो देखिए ये आधा छोटी चम्मच इसमें Baking soda डाल दिया है और एक छोटी चम्मच मैंने इसमें Baking powder डाला है। दोनों ही डालने हैं, Baking soda और Baking powder, क्योंकि हम इसमें यीस्ट का प्रयोग नहीं कर रहे हैं। ये दो छोटी चम्मच मैं इसमें Oil डाल रही हूँ। Oil आप कोई सा भी यूज कर सकते हैं। मैं इसमें रिफाइंड Oil डाल रही हूँ। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि Baking powder और Baking soda दोनों ही पिज़्ज़ा को फुलाने के काम आएंगे, क्योंकि हम इसमें यीस्ट बिल्कुल भी नहीं डाल रहे। तो देखिए ये अच्छी तरीके से रिएक्ट कर रहा है, इसमें से बबल्स आ रहे हैं। अब मैं इसमें चार छोटी कटोरी भरकर इससे नापकर मैदा डालूंगी। तो देखिए ये मैंने इसमें अपने चार कटोरी इसमें मैदा तैयार करके मैंने रखा था, वो मैंने इसमें डाल लिया है। अब इस मैदा को अच्छी तरीके से हम मिलाएंगे, हाथ से इसे नीचे तक अच्छे से मिलाएंगे पहले, और हमें एकदम सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार करना है। pizza base बनाने के लिए हमें एकदम सॉफ्ट आटा चाहिए, हमें हार्ड आटा बिल्कुल भी नहीं लगाना है। अब जितना हमें आवश्यकता होगी थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी डालेंगे और आटे को अच्छी तरीके से गूंथ कर तैयार करेंगे। तो देखिए थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी डालते जा रहे हैं और आटे को अच्छे से मिला रहे हैं। तो देखिए एकदम सॉफ्ट आटा हमने ये लगाया है। अब इसको दो तीन मिनट तक इसी तरीके से हम मस लेंगे। देखिए अच्छा सॉफ्ट आटा लगकर हमारा तैयार हुआ है। अब इसमें एक छोटी चम्मच Oil लेंगे और उसे हाथों पर इस तरीके से लगाकर हम इसे अच्छा चिकना करेंगे। तो देखिए कितना सॉफ्ट आटा दिखाई दे रहा है। इसी तरीके का आटा हमें चाहिएगा। अब इसे Oil लगाकर थोड़ा सा और चिकना करके हम इसे रखेंगे।
तो देखिए मेरा आटा एकदम अच्छा तैयार हुआ है। अब इसको थोड़ा सा ऊपर Oil लगाकर मैं इसे ढककर करीब बीस से पच्चीस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ दूंगी, जिससे आटा मेरा अच्छी तरीके से फूल कर तैयार हो जाएगा। तो देखिए ढककर मैंने इसको बीस से पच्चीस मिनट के लिए छोड़ दिया था। तो देखिए आटा मेरा पहले से डबल हो गया है और बहुत ही अच्छी तरीके से फूल गया है। इसको पंच करेंगे और अच्छे से मिलाएंगे। थोड़ा सा इसे मसल कर और चिकना कर लेते हैं। अब इसे हम अपने जितने पिज्ज़ा पीसों में हमें इसे डिवाइड करना है उसे अच्छे से पहले मसल कर हम इसे रोल बना लेंगे। देखिए इसी तरीके से। और अब इसको हम चार से पाँच पीसों में डिवाइड करेंगे, क्योंकि पिज़्ज़ा हमें बहुत ज़्यादा बड़ा और बहुत ज़्यादा छोटा नहीं बनाना है, मीडियम साइज़ का पिज़्ज़ा बनाना है। तो मैं इसे पांच पार्टों में डिवाइड कर रही हूँ। आप चाहो तो चार में डिवाइड कर लें, थोड़ा बड़ा बन जाएगा। तो देखिए ये पांच पार्टों में मैंने इस आटे को डिवाइड कर लिया है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कर देना। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे आपको मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो देखिए एक एक पीस को मैंने उठाया है और उसे अच्छी तरीके से गोल करके इस तरीके से मैंने रखा है। अब मैं बेलन पर हल्का सा Oil लगा लूँगी और इसे अच्छी तरीके से बेल कर तैयार करूँगी। तो देखिए ये मैंने एक स्टील की plate ली है। आपके पास पिज़्ज़ा बनाने का कोई भी plate हो तो वो ले सकते हैं। मैंने ये स्टील की plate ली है क्योंकि ज़्यादातर सभी घरों में स्टील की plate इस तरीके की मिल जाती है। अब उस पर हम अपना ये बेस डालेंगे और उसे इस तरीके से उंगलियों से साइड से हम दबा देंगे। दबाते हुए किनारों पर इस तरीके से सेट कर देंगे। देखिए इसी तरीके से हमें पहले बेस को अच्छे से plate में सेट कर देना है। फोर्क की सहायता से हम इसमें इस तरीके से छेद करेंगे, जिससे पिज़्ज़ा हमारा अच्छी तरीके से नीचे से पककर तैयार होगा। ये मैंने Pizza Sauce ली है। आप Pizza Sauce घर पर भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने रेडीमेड ली है। तो अब इस बेस पर सबसे पहले हम Pizza Sauce लगाएंगे और उसे चम्मच की सहायता से बेस पर अच्छी तरीके से हम फैला लेंगे।
देखिए इस तरीके से हम चारों तरफ अपने Pizza Sauce को फैलाएंगे। अब इस पर हम लगाएंगे अपनी सब्जियां। सब्जियां आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग लगा सकते हैं। ये मैंने लंबी लंबी स्लाइसों में शिमला मिर्च को काटा है और ये मैंने छोटे छोटे पीसों में प्याज को काटा है। तो शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर और भी आप जो सब्जियां पसंद करते हैं वो लगा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैंने इस पर डेकोरेट कर दी हैं। ये मैंने मोजरेला चीज़ ली है। चीज़ को मैं अब इसको कद्दूकस कर लूँगी पहले। तो देख लिए, चीज़ मैंने कद्दूकस करके रख ली थी। अब इस पर ऊपर से हम चीज़ डालेंगे। देखिए बहुत ही अच्छा हमें दिखाई दे रहा है और मैंने खूब सारा चीज़ इस पर लगा दिया है। अब मैंने ये बाटी बनाने वाला ओवन लिया है। आप चाहो तो पिज़्ज़ा कढ़ाई में बेक कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास ये इस तरीके का ओवन हो तो आप उसमें बेक कर लें, ज़्यादा अच्छा रहता है। कढ़ाई में बेक करने के लिए आप कढ़ाई में पहले एक कटोरी नमक डाल लें, उस पर कोई स्टैंड रखें, उस पर आप अपनी plate लगा दें। तो मैंने ये डायरेक्ट ही ओवन रख दिया था, उसको पाँच मिनट प्री हीट होने के लिए छोड़ दिया है। तब तक मैंने इस पर रेड चिली फ्लेक्स और ऑर्गेनो डाल दिया है अपने पिज़्ज़े के पिज़्ज़ा के ऊपर। देखिए अब पाँच मिनट हो चुके हैं, ओवन हमारा अच्छी तरीके से हीट हो गया है। अब इस पर हम अपनी plate रख देंगे और इसे सात आठ मिनट बाद एक बार चेक कर लेंगे। बीच में अच्छे से इसे घुमा देंगे, कहीं हमारा पिज़्ज़ा जल तो नहीं रहा है। देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से बेक हो रहा है। फ्लेम को हमें लो टू मीडियम रखना है और कम से कम हमने ये पंद्रह मिनट पिज़्ज़ा को बेक किया है। बहुत ही अच्छी तरीके से बेक होकर तैयार हुआ है। ये दूसरा pizza base मैंने सेम प्रोसेस में बनाकर तैयार कर लिया था। अब उसको हम सिकने के लिए छोड़ देते हैं, इसको हम काट कर तैयार कर लेते हैं। तो बहुत ही अच्छा चीज़ी और क्रीमी पिज़्ज़ा बनकर हमारा तैयार हुआ है। देखिए बहुत ही सुंदर दिख रहा है और ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है बच्चों को। तो आप भी अपने घर पर पिज़्ज़ा बनाइए, खाइए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।